महाराश के मुख्य मंत्री श्री एकनाथ शिंदेजी से आग्रह करूंगा कि वो भी प्रस्ताव का नुमोदन करें भारत माता की छेत्रपती शिवाजी महाराज की आज का यह आईतियासिक और स्वार्निम दीन है कि आज हमारे अधर्निय प्रस्ताव मंत्री नरेंदर मोदी जी को एंडिये संसद्य दल के नेतापत पर राजनाथ सिंग जी ने जो प्रस्ताव रखा है मैं हमारे बास अब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेना के पार्टी के तरफ से पूरा समर्तन देता हूँ और पिछले दस सालों में हमारे अधर्निय प्रस्ताव मंत्री जी ने इस देश का विकास किया इस देश को आगे बढ़ाया इस देश का नाम पुरी दुनिया में रोशन करने का काम किया देश की अर्थविवस्ता को मजबूत किया और एक हमारे देश को एक नहीं पैचान बनाने का जो सपना था वो पूरा करने का काम किया है और इसलिए कितने भी विपक्ष वालों ने जब अभी हमारे नितिश कुमार जी ने कहा कि यहाँ वहाँ जो गए है उनका क्या होने वाला है उन्होंने कहा है और कितना भी जुटे नरेटिव जुटी अफवाय फैला कर देश की जनता को गुम्रा करनी की कोशिश की लेकिन ये जुटे नरेटिव और जुटी अफवाय फैलाने वाले को देश की जनता ने नका रहा है और आदर्निय प्रदान मंत्री जी को स्विकारा है उसमें डिटेल में मैं नहीं जाओंगा लेकिन यहाँ पर हमारे सभी उपसीत नेताज कर है नड़ा जी है राजनाद सिंग जी है अमिद भाई है अमरे आदरनी अजित दादा जी है वहाँ अभी सभी महानुबव है एक सियम है वहाँ अमारे चंदरा बाबु जी है निटेश कुमार जी है और सभी मान्यवर और सभी इस सदन में उपसीत फिर से सांसद बने है उनका मैं तह दिल से स्वागत करता हूँ और अभी नंदन भी करता हूँ शिवस्यना के बारे में इतना है मैं कहूंगा कि शिवस्यना और भारते जनता पार्टी एक विचार्धारा एक समान विचार्धारा वाली पार्टी है बाहाँ सभी ठाकरे जी के नेतरूतों में हमारे जो गड़बंधन हुआ है यह हमारे आदरन्य प्रधान मंत्री जी ने जो मेहनत की है जो सभाय लिए है जो उनकी जादू है वो जादू इस बार फिर लगाता तिसरी बार इस देश ने देखी है और इसलिए उनको मैं तिसरी बार प्रधान मंत्री बनने के लिए शिवस्यना पार्टी की ओर से रिदय से मैं उनका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और शुब कामनाय देता हूँ और सिर्फ इतना ही कहूँगा उनके लिए मैं उन्हें चार पंक्तिया पेश करना चाहता हूँ आपकी इजादत से मैं उस माटी का उर्क्ष नहीं जिसको नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर मैं मुरुत्टू से जिवन खीचा है मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं, तुम मुझको कब तक रोकोगे और दस साल जो काम किया है, उसके गवाब सब है और इसलिए लोगों ने विकास को महत्व दिया है और जो विपक्ष के लोग सिर्फ राजनिती करते थे उनको उनके घर पर बिटा दिया है और फिर एक बार, तीसरी बार मोदी जी हैट्रिक करेंगे मैं उनका अभिनंदन करता हूँ मैं उनको बहुत बहुत शुब कामना देता हूँ धन्यवाद